तू ही मिल्कियत मेरी है, तू ही रहनुमा, तेरे लिए दिल में कितने।
Hey guys, welcome to my YouTube channel editor Anand. तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार से वीडियो एडिटिंग करने वाले हैं, जैसा कि आप वीडियो के स्टार्टिंग में देख चुके हो। तो फ्रेंड, अगर आप भी अपने फोटो के साथ या किसी के भी फोटो के साथ कुछ इस प्रकार का वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो तो इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है, ताकि आप स्टेप बाय स्टेप समझ पाए कि वीडियो को कैसे एडिट करना है। फ्रेंड, ऐसे स्टेटस वीडियो बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन चाहिए जिसका नाम है Kinemaster. तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, हम वीडियो एडिटिंग के लिए अपने Kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने Kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद यहाँ पर हमें न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें सोलह पॉइंट नौ का रेशियो लेना है। लेने के बाद यहाँ पर हमें क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम सबसे पहले अपने फोटोज का सिलेक्शन करेंगे। जिस भी फोटोज पर आप बनाना चाहते हो उस फोटो को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ से अपने चार पांच फोटो को सिलेक्ट कर ले रहा हूँ। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने फोटो को सिलेक्ट कर लिया है। फ्रेंड, यहाँ पर आप चाहो जितने फोटोज का यूज कर सकते हो, यहाँ पर आप चाहो तो अपना फोटो भी ऐड कर सकते हो। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने फोटो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ से हमें कट कर देना है और स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब फ्रेंड, यहाँ पर हम फर्स्ट वाले फोटो को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें पेन एंड जूम में आना है और इसे हमें कुछ इस प्रकार से बराबर कर देना है और फोटो को हमें दोनों फिंगर से जूम करके अच्छे से सेट कर लेना है। तो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको सभी फोटो को अच्छे से सेट कर लेना है। अब यहाँ पर हम सेकंड वाले फोटो को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर पेन एंड जूम में आएंगे और कुछ इस प्रकार से बराबर करेंगे और फोटो को हमें दोनों फिंगर से जूम करके अच्छे से सेट कर लेना है। तो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको सभी फोटो को अच्छे से सेट कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड, मैं इसे जल्दी जल्दी कर ले रहा हूं ताकि हमारा वीडियो ज्यादा लंबा ना बने। तो फ्रेंड, यहाँ पर हमने अपने सभी फोटो को अच्छे से सेट कर लिया है, देख सकते हो फ्रेंड। अब इसमें अपना ट्रांजिशन इफेक्ट डालेंगे तो उसके लिए यहाँ पर हमें इस प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम ट्रांजिशन इफेक्ट में आ जाएंगे। तो यहाँ पर हमें एक इफेक्ट को डाउनलोड कर लेना है, उसका नाम है यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेंड मैग्नेटिक जूम। इसी को आपको डाउनलोड कर लेना है। तो इसे डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको इस स्टोर के ऑप्शन में जाना है, यहीं से आपको डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद इसी वाले फाइल को ओपन कर लेना है। यहाँ पर हमें फर्स्ट वाला कुछ इस प्रकार से दे देना है। देने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है और यहाँ पर हम सेकंड वाले प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और सेम प्रोसेस से यहाँ पर फर्स्ट वाला दे देना है। तो इसी प्रकार से आपको सभी में फर्स्ट वाला ही दे देना है। तो चलिए फ्रेंड, मैं इसे भी जल्दी जल्दी कर ले रहा हूँ ताकि हमारा वीडियो ज़्यादा लंबा ना बने। तो फ्रेंड, यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पर हमने अपने सभी फोटोज में इफेक्ट को दे दिया है। अब यहाँ से हमें बैक आ जाना है कुछ इस प्रकार से। अब इस वीडियो को हमें एक बार अपने फोन में सेव कर लेना है। तो इसके लिए यहाँ पर हमें सेरो पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें क्वालिटी एक हज़ार अस्सी पे और तीस रख लेना और यहाँ पर हमें सेव पर क्लिक कर देना और हमारा वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड जब तक हमारा वीडियो सेव हो रहा है तब तक हम वेट कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर हमारा वीडियो सेव हो चुका है। अब यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर हम लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हम मीडिया में जाएंगे और यहाँ से एक अपने png photo को ऐड कर लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड मैं यहाँ से अपने png photo को ऐड कर ले रहा हूँ। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने png photo को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन पे जाना है और इसे हमें फुल स्क्रीन में कर लेना है। करने के बाद यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार से बैक आ जाना है, देख सकते हो फ्रेंड। और इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर एंड तक रख लेना है। देख सकते हो फ्रेंड इसी प्रकार से आपको भी कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर हमें आ जाना है इसकी एडजस्टमेंट में और इसकी सैचुरेशन को हमें कुछ इस प्रकार से बढ़ा देना है, देख सकते हो फ्रेंड। उसके बाद यहाँ पर नीचे के साइड में आएंगे तो इसके ह्यू को भी थोड़ा सा हमें कुछ इस प्रकार से बढ़ा लेना है। बढ़ाने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है कुछ इस प्रकार से। अब फ्रेंड यहाँ पर हम दोबारा से लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और जिस वीडियो को अभी अभी एक्सपोर्ट किया था उसी वाले वीडियो को ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद यहाँ पर हमें थ्री डॉट पर क्लिक करना है और इसे हमें सेंड टू बैक कर देना है कुछ इस प्रकार से। उसके बाद हमें यहाँ पर इसे थोड़ा सा छोटा करके अच्छे से सेट कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड इसी प्रकार से आपको भी छोटा करके अच्छे से सेट कर लेना है। सेट करने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है। अब फ्रेंड इसमें अपने मॉडल का png photo ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने मॉडल के png photo को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जिस फोटो का यूज कर रहा हूँ उसका हमने png पहले से निकाल कर रखा था। अगर आपको फोटो का png निकालना नहीं आता है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर आपको एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहीं से आप देखकर सीख सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने फोटो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद हमें कुछ इस प्रकार से इसे जूम कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड इसी प्रकार से आपको भी जूम कर लेना है। जूम करने के बाद यहाँ पर हमें आ जाना है इसकी रोटेशन में और हमें कुछ इस प्रकार से इसे रोटेट कर लेना है। रोटेट करने के बाद यहाँ पर इसे अच्छे से जूम करके हमें कुछ इस प्रकार से सेट कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड इसी प्रकार से आपको भी सेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है कुछ इस प्रकार से और इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें यहाँ पर एंड तक रख लेना है कुछ इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है और स्क्रॉल करके स्टार्टिंग पोजीशन पे आ जाना है। अब फ्रेंड इसमें अपना म्यूजिक का टेम्पलेट वीडियो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जितने फोटोज और वीडियोज का यूज करूंगा उनका सबका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने वीडियो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर हम नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें ब्लेंडिंग में आ जाना है। ब्लेंडिंग में आने के बाद यहाँ पर हमें इसे स्क्रीन कर देना है। स्क्रीन करने के बाद यहाँ से हमें कुछ इस प्रकार से इसे छोटा कर लेना है और लाना हमें यहाँ पर नीचे के साइड में ऐसे करके सेट कर देना है। देख सकते हो फ्रेंड, इसी प्रकार से आपको भी सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है कुछ इस प्रकार से और इसकी ऑडियो को हमें कुछ इस प्रकार से यहाँ पर म्यूट कर देना है। म्यूट करने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है। अब फ्रेंड, इसमें अपना Lyrics status video ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने लिरिक्स वाले स्टेटस वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने लिरिक्स वाले स्टेटस वीडियो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर हम नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें आ जाना है ब्लेंडिंग में। ब्लेंडिंग में आने के बाद हमें यहाँ पर इसे मल्टीप्लाई कर देना है। उसके बाद यहाँ पर हमें कुछ इस प्रकार से इसे थोड़ा सा छोटा करना है और लाना है यहाँ पर हमें ऊपर के साइड में ऐसे करके यहाँ पर सेट कर देना है। सेट करने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है कुछ इस प्रकार से। आप फ्रेंड, इसमें अपना फ्लावर का फॉलिंग टेम्पलेट ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर मीडिया में जाएंगे और यहाँ से अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से हमने अपने टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर हमें स्प्लिट स्क्रीन पे आना और इसे फुल स्क्रीन में कर लेना है। करने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर हम नीचे के साइड में आएंगे तो यहाँ पर हमें आ जाना है ब्लेंडिंग में। ब्लेंडिंग में आने के बाद यहाँ पर हमें इसे स्क्रीन कर देना है। स्क्रीन करने के बाद यहाँ से हमें बैक आ जाना है कुछ इस प्रकार से। तो फ्रेंड, हमारा स्टेटस वीडियो कंप्लीटली बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड, आपको थोड़ा सा प्ले कर कर दिखाते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड, हमारा स्टेटस वीडियो कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। आप इसे अपने व्हाट्सएप पर लगा सकते हो या किसी फ्रेंड के पास शेयर भी कर सकते हो। अब इसे अपने फोन में सेव करने के लिए यहाँ पर हमें इस एरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हो और सेव पर क्लिक कर दे।